नमस्कार दोस्तों, एक्टर, कॉमेडियन, फेमस पर्सन जिनको आप हर कोई जानता है इंडिया में, raju srivastava जी आज एम्स में वेंटिलेटर में हैं। इनकी तीन बार एंजियोप्लास्टी हो चुकी है। अभी लेटेस्ट समाचार के हिसाब से दस साल पहले इनको एक बार एंजियोप्लास्टी हुई थी कोकिलाबेन हॉस्पिटल में, दूसरी बार एंजियोप्लास्टी हुई सात साल पहले लीलावती हॉस्पिटल में और तीसरी बार हुई एम्स में। तो ये जो एंजियोप्लास्टी है इसको क्या सक्सेसफुल ट्रीटमेंट माने या ना माने? मैं जानता हूँ राजू जी के लिए पूरा दुनिया आज प्रेयर कर रहा है कि वो ठीक रहें, भगवान के ऊपर तो हर को विश्वास है, पर ये एंजियोप्लास्टी जो आजकल ट्रीटमेंट चल रही है इसके ऊपर मेरे को पूरा विश्वास नहीं है और लोगों को धीरे धीरे विश्वास कम होता जा रहा है, क्योंकि एंजियोप्लास्टी फेलियर ट्रीटमेंट माना जाता है। मैं बहुत सालों से देखता हूँ, पहले बेलूनिंग आई थी, उन्होंने बोला था बेलूनिंग करवा लो ज़िंदगी भर ठीक रहेगा। फिर बेलूनिंग के बाद आई स्टेंट, स्टेंट को सक्सेसफुल करार किया गया। स्टेंट जब फेल हुई तब उन्होंने बोला नहीं वो स्टेंट ऑर्डिनरी है, इसमें medicated stent होगा। फिर गोल्ड स्टेंट आया, रेडियो एक्टिव स्टेंट आया, उसके बाद आ गई ड्रग कोटेड स्टेंट, वो सक्सेस करके बड़ा माना गया। फिर वो भी फेलियर हुआ तो उसके बदले और भी स्टेंट आने लगे, biodegradable स्टेंट आई। आजकल फिर ड्रग कोटेड स्टेंट पे ही ज़्यादा जोर चल रहा है। तो ये जितने सारे तरह के एंजियोप्लास्टी हुई, अगर ये सक्सेसफुल होता तो आज तीन बार क्यों एंजियोप्लास्टी कराना होता। मेरे पास ऐसे मरीज हैं जो आठ स्टेंट लगा चुके हैं, ऐसे मरीज हैं जो पंद्रह स्टेंट लगा चुके हैं। तो मेरे को लगता है ये एंजियोप्लास्टी जो ट्रीटमेंट है ये बहुत ज़्यादा कारगर कुछ है नहीं, और इसी ही कारण से मैं लोगों को बोलता हूँ अगर एंजियोप्लास्टी करा भी लिया उसके बाद भी आपको लाइफस्टाइल चेंज करना बहुत ज़रूरी है। खान पीन, रहन सहन, कोलेस्ट्रॉल कम करना, ट्राइग्लिसराइड कम करना, ये बहुत ज़रूरी है और यही हमारा मेडिकल साइंस का बैकग्राउंड है। साइंटिफिकली आप यही जान के चलिए कि heart के पेशेंट्स को उनकी ब्लॉकेजिंग प्रोसेस को रोकना पड़ेगा। एक आदमी को angiography के पहले जो ब्लॉकेज बनती है बीस साल तीस साल में, और एंजियोप्लास्टी के बाद ये तीस साल क्यों नहीं चलती है, क्यों दो साल तीन साल एक साल में बार बार बंद हो जाती है? और अगर स्टेंट लगाने के बाद अगर फिर से heart अटैक होती है, इसका मतलब स्टेंट में कमी होने के पूरे चांसेस है, और यही हुआ है। तो मैं लोगों को बोलता हूँ कि आज angioplasty is not the correct treatment, lifestyle is more correct. और हॉस्पिटल सिस्टम चाहता है कि ऑपरेशन हो, और ऑपरेशन करने के बाद भी अगर सक्सेस ना होता है तो दोबारा कर लो, तिबारा कर लो, पर ऐसे कितने दिन तक करते रहेंगे। एनीवे मैं जानता हूँ आज पूरा नेशन यही प्रे कर रहा है कि raju srivastava जी ठीक हो जाएं, पर उनकी ऑलरेडी heart अटैक हो चुकी है और उनको दो दो स्टेंट और लग चुका है और उसके बाद भी वेंटिलेटर में है। तो मॉडर्न मेडिकल साइंस आज ऊपर वाले से हार रहा है और यहाँ पे हमको लगता है कि हम नेचर के ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट हो तो अच्छा रहेगा। मैं हर heart के पेशेंट को बोलता हूँ, चाहे एंजियोप्लास्टी हो भी गई हो, चाहे bypass हो भी गई हो, इसके बाद भी आपको ज़ीरो ऑयल का खाना खाना चाहिए, नॉन वेज बंद करना चाहिए, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड की दवाई, बी पी या शुगर की दवाई लेनी चाहिए, वॉकिंग करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, स्मोकिंग वगैरह कम कर देना चाहिए, बंद कर देना चाहिए और जितना हो सके अपने बॉडी वेट को मेंटेन करना चाहिए, स्ट्रेस कम लेना चाहिए, योग करना चाहिए। यही असली इलाज है heart की बीमारी का। तो एनीवे anyway, फिर से राजू जी के तरफ से मैं यही चाहूँगा कि भगवान पे ये प्रार्थना करूँगा उनको ब्रेन डेड से वापस, वेंटिलेटर से वापस लाएं और हमें उनको फिर से एंजॉय करने का समय दें। Thank you so much. पर आप ज़रूर सोचिएगा इसके बारे में।